अब हम पढ़ेंगे पंक्चुअलिटी, समय समय अनुसार काम करना। अध्यापक प्रतीक्षा एवं एवं छात्रों के समूह में संबोधित होते हैं जो केवल ज्ञान ज्ञान ही प्राप्त करते हैं, अपितु आदतों, रुचियों और अध्यापक के व्यक्तिगत के अन्य गुणों का भी अनुकरण करते हैं। समय पर कार्य करने का स्वभाव छात्रों का तभी बन सकता है यदि अध्यापक भी समय का पाबंद हो। यदि यदि वह समय की श्रेणी में दर से आता है तो छात्रों में ये अनेक प्रकार की शिकायत ये उत्पन्न हो जाती हैं। ऐसा ये अध्यापक छात्रों के समय पर काम नहीं ले सकता और उनको समय पर करके दिखाने की आशा भी नहीं कर सकता। इसके आगे है एक्सपेरिमेंटल एटीट्यूड। अब एक अध्यापक के दृष्टिकोण काफ़ी उदार तथा बागरसा होना चाहिए। उसको ये नहीं सोचना चाहिए कि वह कुछ चाहता है या जो कुछ सोचता है इस क्षेत्र में वही उत्तम उद्देश्य है। अपितु ये अनुभव द्वारा ज्ञान में वृद्धि करनी चाहिए। इस भांति वह नई स्थितियों की आवश्यकता को पूरा कर सकता है। अब है कोऑपरेटिव स्पिरिट, सहयोग की भावना। अध्यापक को दूसरों के साथ मिलकर काम करना चाहिए। यदि वह सहयोग के साथ काम करना सीख ले तो उसके प्रतन फलप्रद सिद्ध हो सकते हैं। उसको कभी भी ये विचार ना नहीं करना चाहिए कि उसका काम स्कूल के विषय भाग तक ही सीमित है। जो कुछ भी स्कूल की चार दीवारी के अंदर हो, सारा स्टाफ ही उसके लिए उत्तरदायी होता है। इसलिए स्कूल की अच्छी परंपराएँ, जिसे हम ट्रेडिशंस कहते हैं, चलाने और इसकी शान को बढ़ाने के लिए ये अध्यापकों को सहयोग की भावना के साथ काम करना चाहिए। अब कहता है सात नंबर पे है प्रश्न पूछने का ढंग, आर्ट ऑफ क्वेश्चनिंग। अध्यापक को छात्रों से उचित प्रश्न पूछने तथा उन प्रश्नों का ठीक उत्तर देने का ढंग आना चाहिए। आठवां है आठवां है कोकुलर एक्टिविटीज़, सहगामी क्रियाएँ। अध्यापक को अपने विषय पढ़ाने में ही नहीं अपितु सहगामी क्रीड़ाओं में भी दिलचस्पी होनी चाहिए। विषय के अध्ययन द्वारा तो केवल ज्ञान ही दिया जा सकता है, जो बच्चों के लिए लाभदायक भी हो हो सकता है। सहगामी क्रियाएँ बच्चों के व्यक्तित्व को ये बनाती हैं, ये आवश्यकता के अनुसार नए ढंग प्रदान करती हैं और उसके अंदर अच्छी आदतें जैसे सहयोग, प्यार, उत्तरदायित्व की भावना तथा वास्तविकतावादी की उत्पन्न करती हैं। अब हम आगे पढ़ते हैं डेमोक्रेटिक एटीट्यूड, प्रजातांत्रिक दृष्टिकोण। आज का युग प्रजातांत्रिक युग है। ये केवल राजनीतिक धर्म ही नहीं अपितु जीवन का ढंग भी होता है। प्रजातांत्रिक ढंग से जातियों में ही सफलता हो सकते हैं। यहाँ लोगों के विचार लोकतंत्रीय हैं। इन विचारों के लिए प्रशासनिक को ये आवश्यकता नहीं होती। इस प्रकार के विचार उत्पन्न करने के लिए ये अध्यापक विद्यार्थियों को प्राप्त सहायता कर सकते हैं। ये तभी संभव हो सकता है यदि ये अध्यापक प्रजातांत्रिक उद्देश्यों के लिए मार्गदर्शन करे। अब है मास्टरी ऑफ द सब्जेक्ट, विषय का ज्ञाता। शिक्षा देना अध्यापक का मुख्य मुख्य कार्य होता है और इसकी योग्यता उसको ज्ञान तथा विचारों के बारे में जानकारी पर निर्भर होती है। आगे है सेंस ऑफ पैट्रियटिज्म, देशभक्ति की भावना। किसी भी किसी भी देश की सफलता इस बात पर निर्भर है कि उस देश के नागरिक अपनी स्वार्थी विचारों को त्याग कर राष्ट्रीय विचारों के लिए कितना बलिदान करते हैं। विद्यार्थियों में देशभक्ति की भावना उत्पन्न करने के लिए ये अध्यापक के इस गुण का होना आवश्यक है। अब हम पढ़ेंगे सेल्फ एनालिसिस, स्वयं विश्लेषण, अपने आप का विश्लेषण करना। ये अध्यापक सदा एक विद्यार्थी होता है और और वह सदा अपने आप को सुधारने और अच्छे बनाने का प्रयत्न करता है। उसको सदा विशाल हृदय, ओपन माइंडेड होना चाहिए। उसको अपनी कमियों का ध्यान होना चाहिए और उनको दूर करने का प्रयत्न भी करना चाहिए। स्वयं विश्लेषण से ये अध्यापक को अपनी कमियों को जानने में सहायता मिलती है। अब कह रहा है दूसरों के साथ संबंध, रिलेशन विथ अदर्स। अब हमारे साथ जो रिलेशंस है वो कौन कौन है, किसके साथ हम काम करते हैं। तो यहाँ पर हम तीन आते हैं, एक तो विद्यार्थी हैं, एक साथी हैं और एक समाज है। हम तीनों को अब पढ़ लेते हैं। अब ये कह रहा है कि विद्यार्थियों के साथ हमारे संबंध कैसे होने चाहिए। अध्यापक का छात्र के लिए सहयोग तथा चतुरता वाला बर्ताव होना चाहिए। उसको उसकी भलाई के लिए पूरी रुचि होनी चाहिए। जिस अध्यापक का व्यवहार मैत्रीपूर्ण और शिष्ट शिष्ट है और जो छात्रों के हित में रुचि रखता है, उसका छात्रों के साथ स्वीकारात्मक संबंध हो जाते हैं। इस प्रकार का बर्ताव उसकी उसकी शान बढ़ाता है और इसके लिए छात्रों की वफादारी को बढ़ाता है। ये अध्यापक को पिछड़े हुए मंद बुद्धि और कठिनाइयों के उत्पन्न करने वाला छात्रों के लिए अलग रूप से ध्यान देना चाहिए। उसका अपना आचरण आदर्श में होना चाहिए। उसे ये आदर्श स्वीकार करना रहना चाहिए। उसको स्वयं सिगरेट, शराब, जुआ, निंदा करना, थूकना आदि बुरी आदतों से दूर रहना चाहिए। अब कहता है कि ये एसोसिएट्स एसोसिएट्स का मतलब है कि हमारे साथियों के साथ उसका कैसा होना चाहिए। अब कहता है कि जो साथी हैं हमारे, उनका तो देखो हम लोग स्टाफ मेंबर्स हैं, सदस्य हैं, एक हम परिवार मान के चलते हैं, तो एक दूसरे की सहायता करनी चाहिए, ना कि निंदा करनी चाहिए, ना किसी को नीचा दिखाने का ये प्रयास करना चाहिए और ना ये कहना चाहिए कि मैं वरिष्ठ हूँ। क्योंकि फैमिली मेम्बर्स हैं तो फैमिली मेम्बर्स जो हैं हमें गुडविल, स्टाफ में अपनी गुडविल ये बना के चलनी चाहिए और हमेशा अध्यापकों का पारंपरिक व्यवहार, ठीक है ना, सौहार्दपूर्ण, सहानुभूतिपूर्ण और ये उद्देश्य होना चाहिए। अब हम आगे चलते हैं, योग्यता तथा ये अनुभव, क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस। अध्यापक की विषय संबंधी योग्यता उसके अनुभव और शिक्षा संबंधी योग्यता पर निर्भर हो, हो, होती है। अध्यापक को किसी श्रेणी को पढ़ाने के लिए उचित योग्यता वाला होना चाहिए। हाई स्कूल पढ़ने के लिए कम से कम हाई स्कूल ये पढ़ाने के लिए सॉरी हाई स्कूल पढ़ाने के लिए कम से कम B A, B Ed, B S C, B Ed होना ये आवश्यक है। हायर सेकेंडरी स्कूल में ये अध्यापक बनने के लिए ये अध्यापक बनने के लिए उसको एम ए या M S C B Ed होना चाहिए या किसी विषय में ऑनर्स पास हो। ये अध्यापक को प्रशिक्षण की प्राप्ति होनी चाहिए। प्रशिक्षण के बिना वह स्कूल की कठिनाइयों को हल करते समय बहुत सी गलतियाँ करेगा। यदि वह प्रशिक्षित होगा तो उसकी किसी भी श्रेणी का संभालते समय साहस होगा।